Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Environment के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा चौथा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम December महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article
Young water professional programme से रिलेटेड है, जिसका पहला एडिशन अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने लॉन्च किया है। एक्चुअल में एक नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट है। इसी प्रोजेक्ट के अंतर्गत ये प्रोफेशनल प्रोग्राम चलाया जा रहा है और इसको ऑस्ट्रेलियन वाटर पार्टनरशिप का पूरा सपोर्ट मिल रहा है। साथ ही साथ इसका बेसिक एम ये है कि ये ना एक स्ट्रक्चर्ड प्लेटफॉर्म बनाएगी जिससे कि हम लोग वाटर को कंजर्व करने के लिए कैपेसिटी बिल्डिंग देख सकें। हम लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करेंगे, इसमें स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट करेंगे, जिससे कि India के अंदर हम लोग वाटर मैनेजमेंट रिफॉर्म्स लेके आ सकें। इसके ऑब्जेक्टिव्स में हम लोग जो भी प्रोफेशनल्स हैं, वाटर प्रोफेशनल्स हैं, उनको हम लोग जो भी ज़रूरत की स्किल्स होंगे, नॉलेज होंगे, उनका बिहेवियर चेंज करने की बात होगी, उनका अच्छा नेटवर्क बिल्ड करने की बात होगी, उन सब तरीके से उनकी हेल्प करेंगे जिससे कि वो लोग India के वाटर रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें और एक सही डायरेक्शन में डेवलप कर सकें। साथ ही साथ India में जो वाटर सेक्टर की प्रायोरिटीज़ हैं या फिर जो भी ऐसे वाटर प्रोफेशनल्स की कॉम्पिटेंसी नीड्स हैं, उनको भी हम ध्यान देंगे इस प्रोग्राम के अंदर। इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट कर रहा है ऑस्ट्रेलिया India वाटर सेंटर, जो कि ऑस्ट्रेलियन और इंडियन यूनिवर्सिटी का एक कंसोर्टियम है, मतलब एक ग्रुप है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ मिलके इसको इंप्लीमेंट करने का काम कर रही हैं। इसके कुछ यूनिक फीचर्स हैं। अभी जब हम लोग कैपेसिटी बिल्डिंग की बात करते हैं या फिर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स की बात करते हैं तो ये टिपिकल काइंड ऑफ नहीं है, उनसे काफ़ी यूनिक है, जिसमें हम लोग ट्रेनिंग और लर्निंग मॉडल पर फोकस कर रहे हैं। हम लोग इसमें जो भी वाटर प्रोफेशनल्स होंगे ना, उनको हम लोग एकदम अच्छे सिचुएशन पर डाल के देख रहे हैं कि भाई तुम अब सिचुएशनल अंडरस्टैंडिंग रखोगे अपने पास, प्रोजेक्ट्स को इंप्लीमेंट करके देखो, उसमें से जो भी चीज़ें सीख रहे हो ना, फिर उसमें इंप्रूवमेंट लेके आएंगे, मतलब बिल्कुल प्रैक्टिकल बेस्ड है, आप ऐसा बोल सकते हो। साथ ही साथ ये प्रोग्राम जेंडर इक्वालिटी और डाइवर्सिटी पे भी फोकस करता है। क्यों? क्योंकि इनको लगता है कि भाई अगर Society का हर एक मेंबर अपने स्किल का यूज़ करेगा तो डेफिनेटली वाटर मैनेजमेंट को हम सस्टेनेबल लेवल तक ले जा सकते हैं। इस प्रोग्राम का सिग्निफिकेंस आप इस तरीके से भी देख सकते हो। एक तो ऑस्ट्रेलिया India वाटर रिलेशनशिप बहुत अच्छा होगा, एक अच्छे माइलस्टोन तक पहुंचेगा, और फ्यूचर में अगर हम लोग वाटर लीडर्स बनना चाहते हैं तो ये प्रोग्राम डेफिनेटली उस पर हेल्प करेगा। हमारा अगला आर्टिकल अफ्रीका के ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव से रिलेटेड है। एक्चुअल में अभी फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टडी कंडक्ट की थी। इसके अंदर इन्होंने ये बताया कि भाई क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए जो हम लोग अफ्रीका के अंदर ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव के अंदर में देख रहे थे उसकी स्पीड थोड़ी धीमी हो गई है, तो हमें फिर से स्पीड अप करने की ज़रूरत है। हुआ यूं था कि 2007 में अफ्रीकन यूनियन ने इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया था। इसमें बात हो रही थी साहेल रीजन की। अब ये साहेल रीजन क्या है? साहेल रीजन आप बोल सकते हो कि एक इको क्लाइमेटिक या फिर बायो जियोग्राफिक रियल्म है जो कि एक ट्रांजिशन जोन को इंडिकेट करता है। इसके नॉर्थ में सहारा डिजर्ट है और साउथ में सुडानियन सवाना है।
इसके बीच का जो रीजन है, इसके अंदर में 2030 तक ये लोग 100 million hectares of degraded land को रिस्टोर करते, साथ ही साथ 250 मिलियन टन्स ऑफ कार्बन को सीक्वेस्टर करते और इस साहेल रीजन में जो भी लोग रह रहे हैं इनके अंदर लगभग लगभग 10 मिलियन जॉब्स क्रिएट करते। तो हमेशा विन विन सिचुएशन के हिसाब से देख रहे थे ये लोग। 11 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही थी। इसमें Burkina Faso, Chad, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal, Sudan, ये सारे इन्वॉल्व थे। 100 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ लैंड तो नहीं, लेकिन अभी 2019 तक इन्होंने 2007 से 2019 के बीच में केवल और केवल 4 million hectares of degraded land को ही रिस्टोर किया है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पर फाइनेंशियल क्राइसिस है, एक्चुअल में फाइनेंशियल रिसोर्सेज की कमी है। तो यूएन रिपोर्ट के अंतर्गत ये ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव में जो भी कंट्रीज इन्वॉल्व हैं इनको थोड़ा सा अपने करंट पेस को स्पीड अप करना पड़ेगा, जिससे कि लैंड रिस्टोरेशन थोड़ा सा और स्पीड अप हो सके, और इनको हर साल कम से कम 8.2 million hectares of degraded land को रिस्टोर करना पड़ेगा, तब जाके 2030 में ये अपने टारगेट को मीट कर पाएंगे। तो आज
कैट के बारे में है। फिशिंग कैट प्रोजेक्ट में जो बच्चे हैं आंध्र प्रदेश में, उन्हें रिक्रूट किया जा रहा है एज एन एम्बेसडर, ताकि वो फिशिंग कैट को कंजर्व करने में अपना योगदान दे सकें। बच्चों को बेसिकली रोल दिया जाएगा कि वो अवेयरनेस स्प्रेड करें। वो पेंटिंग के माध्यम से हो सकता है, आर्ट के माध्यम से हो सकता है, या फिर अवेयरनेस कैंपेन के माध्यम से हो सकता है। फिशिंग कैट के बारे में जानते हैं। फिशिंग कैट एक वाइल्ड कैट है, यानी कि जंगली बिल्ली है। ये जो घरों में आप बिल्लियां देखते हैं उनकी तुलना में थोड़ी बड़ी दिखती है, होती भी है, केवल दिखती नहीं है। वैसे देखने में बिल्ली जैसी ही होती है। ये नॉक्टर्नल होते हैं, मतलब साफ है ये रात में ही अपनी मेजर एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं, इंक्लूडिंग प्रे। चूंकि ये पानी में बहुत ही आसानी से तैर लेते हैं, इसीलिए वेट लैंडस्केप में इनके लिए रहना काफी आसान होता है। जैसे जो सुंदरवन वाला इलाका है या मैंग्रोव फॉरेस्ट का एरिया है, वहां पर ये बड़े आराम से रह लेते हैं, इन्हें समस्या नहीं होती। चूंकि इनके जो पंजे होते हैं, टोज, उसमें बीच में वेबिंग होती है। वेबिंग का मतलब जाल, जैसे कि आप चमदा-, चमगादड़ के पैरों में देखते हैं, जो टोज के हिस्से होते हैं, या स्पष्ट कहूं आप उसे उंगली कह लीजिए, तो उसके बीच में एक लिंक होता है। उसके जरिए उनका एक तो पानी में तैरना बहुत आसान हो जाता है, दूसरा वो बहुत आराम से मछलियों को पकड़ लेते हैं। और इनकी डाइट का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा फिश ही होता है, चूंकि ये वेट एटमॉस्फेयर में रहते हैं, पानी में जंप कर जाते हैं, वहां से मछलियां पकड़ के खा लेते हैं। हैबिटेट की बात करें तो ये आपको एस्चुरियन फ्लड प्लेन में ज़्यादा मिलेंगे, यूजुअली जहां पर समंदर या नदियां समंदर से मिलती हैं, टाइडल मैंग्रोव फॉरेस्ट या इनलैंड फ्रेश वाटर हैबिटेट, मतलब फ्रेश वाटर वाले एरिया में भी आपको मिल जाएंगे। ये ईस्टर्न घाट में कई सारे हिस्सों में देखने को मिलते हैं। फर्दर ये हिमालय का जो फुट हिल या नीचे वाला इलाका है वहाँ पे भी मिल जाएंगे, गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदियों की जो वैलीज हैं वहाँ पर, और वेस्टर्न घाट में भी मिल जाते हैं।
यूजुअली आपको सुंदरबन में यानी कि वेस्ट बंगाल में, चिल्का लगून और जो सराउंडिंग वेटलैंड्स हैं उड़ीसा में और आंध्र प्रदेश के कोरिंगा और कृष्णा मैंग्रोव्स में मिलते हैं। तो जो वेटलैंड वाला इलाका है वहां पर फिशिंग कैट काफी आसानी से मिल जाते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट में इनका जो स्टेटस है वो इंडेंजर्ड है। ध्यान दीजिएगा, इंडेंजर्ड है। आपको कई सारे सोर्सेस में ये अभी भी वल्नरेबल मिलेगा, इंक्लूडिंग विकीपीडिया, लेकिन मैंने जो भी वैलिड सोर्सेस हैं वहां से कंफर्म कर लिया है ये इंडेंजर्ड ही है, तो आप परेशान मत होइएगा। साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। थ्रेट्स की बात करें तो वेटलैंड हैबिटेट कम हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इनके सर्वाइवल को भी थ्रेट पहुंचेगा, क्योंकि अनसस्टेनेबल फिशिंग की जा रही है। जो बहुत छोटी मछलियां होती हैं उन्हें भी पकड़ लिया जाता है, तो इनका प्रे बेस कम हो रहा है, इस वजह से भी संख्या में कमी आएगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नैरोबी डिक्लेरेशन के बारे में है। नैरोबी डिक्लेरेशन को अभी हाल ही में अफ्रीकन नेशंस ने ऑप्ट किया है, अडॉप्ट किया है। यहां पर जो बेसिक ऑब्जेक्टिव रहा वो ये रहा कि जो सेंडाई फ्रेमवर्क 2015 से 30 के बीच में आया है, जिसके जरिए हम डिजास्टर के रिस्क को कम करने की कोशिश करते हैं, उसे अफ्रीकन कंट्रीज में अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए। सेंडाई फ्रेमवर्क क्या है पहले ये समझिए। सेंडाई फ्रेमवर्क 2015 से 30 के लिए इसका यहां पर देखिए बेसिक ऑब्जेक्टिव ये है कि डिजास्टर के रिस्क को या खतरे को कम किया जाए। इसे 2015 में जो थर्ड यूएन वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुआ था डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए, जो कि जापान के सेंडाई में हुआ था, वहीं पे इसे साइन किया गया था, तैयार किया गया था। काइंड ऑफ फ्रेमवर्क है, गाइडलाइन है, जिसे फॉलो करके हमें 2030 में 2005 से 15 के बीच में जो डिजास्टर्स थे या हैजार्ड थे, उनकी संख्या को, उनकी इंटेंसिटी को कंपेरेटिवली कम करना है। इसके लिए जो भी प्रयास हमें करने हैं वो हम करेंगे। इसे ही अफ्रीका में इंप्लीमेंट करने के लिए नैरोबी डिक्लेरेशन आया। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि नैरोबी डिक्लेरेशन किस बारे में है, तो ये सेंडाई फ्रेमवर्क के इंप्लीमेंटेशन के बारे में है। आठवीं Africa regional platform for disaster risk reduction, ये नैरोबी में केन्या में नवंबर में हुआ। उसी दौरान इस नैरोबी डिक्लेरेशन को ऑप्ट किया गया। डिक्लेरेशन में एक एक्शन प्लान है, इसे आप पीओए प्लान ऑफ एक्शन बोल सकते हैं। इसमें सेंडाई फ्रेमवर्क को इंप्लीमेंट करने का प्लान बनाया गया है। नैरोबी डिक्लेरेशन जो है वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म फॉर डीआरआर जो कि 2022 में होने वाला है, उसमें भी कंट्रीब्यूट करेगा। ये जो मीटिंग होने वाली है ये इंडोनेशिया में होगी 2022 में, ठीक है। अब eighth Africa regional platform for disaster risk reduction, जिसके दौरान सेंडाई फ्रेमवर्क को नैरोबी डिक्लेरेशन के फॉर्म में ऑप्ट किया गया अफ्रीका में, ये है क्या? ये United Nations office for disaster risk reduction का इनिशिएटिव है, वही इसे ऑर्गेनाइज करते हैं, जहां पर कोलैबोरेट करता है अफ्रीकन यूनियन कमीशन और inter governmental authority on development. Objective यही है कि डिजास्टर रिस्क इन्फॉर्म्ड डेवलपमेंट हो, ऐसा डेवलपमेंट जिसमें डिजास्टर का खतरा कम हो। बेसिकली तब जब कोविड नाइनटीन के थ्रेट को India face, in fact world not India, face कर चुका है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लेसर फ्लोरिकन के बारे में है। हाल की एक स्टडी में लेसर फ्लोरिकन जिस रूट से जाता है उसका लंबा रूट कौन सा है उसे ट्रैक किया गया। तो जो सबसे लंबा रूट हमें मिला है वो राजस्थान से महाराष्ट्र के अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट तक का मिला है। लेसर फ्लोरिकन, जिसे बस्टर्ड, लिख या खारमोर नाम से पुकारा जाता है, ये बस्टर्ड फैमिली का सबसे छोटा पक्षी होता है। ये बर्ड एंडेमिक है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, मतलब सिर्फ यहीं मिलता है और बड़े-बड़े घास के मैदानों में देखने को मिल जाता है। ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और आसपास के कुछ रीजन्स में देखने को मिलेगा। आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड है, wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में और साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है। हंटिंग और हैबिटेट के खत्म होने की वजह से इनकी संख्या में कमी आ रही है। देखिए, इस संबंध में एक प्रश्न है कि जो आपके पास ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से कौन सा ग्रुप है एनिमल्स का जो इंडेंजर्ड आता, इंडेंजर्ड स्पीसीज है, मतलब इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। इसका सही जवाब तो देखिए ए ही है, great Indian bustard, musk deer, red panda और एशियाटिक वाइल्ड एस, ये सभी लोग इंडेंजर्ड हैं। हमारा next article chocolate bordered flitter के बारे में है। बटरफ्लाई की एक प्रजाति है, अभी खोजी गई है सिक्किम में। चूंकि आप इमेज में भी देख सकते हैं इनके बाहर का हिस्सा चॉकलेट कलर का है, इसीलिए इन्हें नाम दे दिया गया chocolate bordered flitter. Yellow colour की बटरफ्लाई होती है, नॉर्थ सिक्किम में जोंगू में डिस्कवर की गई है। नाम क्यों दिया गया है वो यहां पे एक्सप्लेन किया गया है, मैंने आपको बता भी दिया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रोजेक्ट रिहैब के बारे में है। Khadi and village industries commission KVIC ने इसे लॉन्च किया है। इसे गोलपारा डिस्ट्रिक्ट जो आसाम का है वहां पर एक गांव है, नाम है मोरनोई, वहां पे लॉन्च किया गया है। क्यों? उस गांव में अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जो एलिफेंट्स हैं वो ह्यूमन हैबिटेशन वाले एरिया में एंटर कर जाते हैं, फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं और कई बार इंसानों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। रिटेलिएशन में ह्यूमंस का कॉन्फ्लिक्ट होता है और कई बार हाथियों को इंजर्ड कर दिया जाता है भगाने के पर्पज से। अब देखिए, ह्यूमन पॉपुलेशन इतनी तेजी से एक्सपेंड हो रही है कि हमने जो इन्वायरमेंटल जोन है जानवरों के रहने का, इंक्लूडिंग एलिफेंट्स, उसे कहीं ना कहीं इंक्रोच कर लिया है। इसकी वजह से एलिफेंट ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलते हैं। हम नए नए तरीके ईजाद करते हैं कि आखिर इसे कैसे रोका जाए, क्योंकि बिल्कुल हम नहीं चाहते कि हम जानवरों को नुकसान पहुंचाएं। जो भी पॉसिबल वेज हैं उनका इस्तेमाल करेंगे। प्रोजेक्ट रिहैब केवीआईसी का जो नेशनल हनी मिशन है उसी का सब मिशन है। हनी मिशन, हनी मतलब शहद, मतलब मधुमक्खी, मधुमक्खी का हाथी से क्या लेना देना, और हनी मिशन का पार्ट ये हाथी भगाने वाला प्लान कैसे हो गया? मैं आपको बता दूं कि जो हाथी होते हैं वो मधुमक्खी की आवाज से बहुत डरते हैं, क्योंकि मधुमक्खियां इन्हें काट लेती हैं, इन्हें डेफिनेटली अच्छा तो नहीं लगता होगा। इसीलिए जहां कहीं भी इन्हें मधुमक्खी की आवाज सुनाई पड़ती है ये वहां से भाग चलते हैं।
इतना बड़ा हाथी मधुमक्खी की आवाज से भागता है और इसका इस्तेमाल किया जाता है बी फेंसेस बनाने के लिए। जैसे मान लीजिए ये एक ऐसा रास्ता हो सकता है जहां से हाथी इस गांव में एंटर करेंगे, तो यहां पे हम हनी बी के बॉक्सेस लगा देते हैं जिसमें मधुमक्खियां होती हैं और इसे कुछ डोर से ऐसे जोड़ देंगे। यहां पर जैसे ही हाथी इस डोर को टच करेगा या तोड़ेगा, मधुमक्खियों के ये जो बॉक्सेस हैं इनमें हलचल होगी और मधुमक्खियां भिनभिनाने लगेंगी, जिनकी आवाज सुनकर ये हाथी उल्टे पांव भाग जाते हैं और गांवों में एंटर नहीं करते, जिससे ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की संभावना कम हो जाती है। ये तो मैंने आपको समझा ही दिया है। प्रोजेक्ट रिहैब को इसके पहले कर्नाटका के कोडागू डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट किया गया था मार्च 2021 में। देख रहे थे कि बात बनती है कि नहीं, और बात बन गई। महज छह महीनों में वहां पर एलिफेंट अटैक 70% तक कम हुए। हमें लगा ये तो काम की चीज है, इसे और जगहों पे भी लॉन्च करते हैं। इसी क्रम में प्रोजेक्ट रिहैब एक बार फिर से लॉन्च किया गया। इससे हम लोगों का जीवन भी बचा पाएंगे और एनिमल्स को भी कम नुकसान होगा। पुनीत सागर कैंपेन के बारे में है। ये कैंपेन है नेशनल कैडेट कॉर्प्स का, नेशन वाइड कैंपेन है। नाम दिया गया है पुनीत सागर। नाम से ही समझ में आ रहा है सागर के आसपास कुछ करने वाले हैं। यहां पर देखिए मेजर ऑब्जेक्टिव यही है नेशन वाइड कैंपेन के फॉर्म में लोगों को अवेयर करना है कि जो बीचेस पर यानी कि या फिर समंदर के किनारे प्लास्टिक और अन्य प्रकार का कचरा देखा जाता है वो नुकसान पहुंचाता है। हमें समंदर के आसपास का एरिया साफ रखना है। ये भी लोगों को मैसेज देना है कि समंदर के किनारे का एरिया साफ होगा, बीचेस साफ होंगे, तो ये लोकल पॉपुलेशन और फ्यूचर जनरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा लोगों को अवेयर करना है कि प्लास्टिक पोल्यूशन बहुत नुकसानदेह है, जिसके लिए नुक्कड़ नाटक, पोएट्री रिसाइटेशन, सिग्नेचर कैंपेन और पैम्फलेट डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे कई सारे इनिशिएटिव्स लिए जा सकते हैं। एनसीसी की बात करते हैं। एनसीसी को फॉर द फर्स्ट टाइम 1948 में स्टैब्लिश किया गया था। रिकमेंडेशन आई थी एच एन कुंजरू कमेटी की 1946 में। ये दुनिया का largest uniformed youth volunteer service organisation है, जहां पर स्टूडेंट्स अपनी इच्छा से ज्वाइन करते हैं। एनसीसी कैडेट्स, इन्हें बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाती है अलग अलग लेवल पे एकेडमिक करिकुलम के साथ ही, मतलब आप ग्रेजुएशन में अपने कॉलेज के साथ एनसीसी की ट्रेनिंग कर पाते हैं। एनसीसी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत काम करती है, जिसे हेड किया जाता है director general of 3 star military rank, जो भी डायरेक्टर जनरल होते हैं उनके द्वारा। नेक्स्ट आर्टिकल फाइसिला एक्यूटा के बारे में है। घोंघे यानी कि टिनी स्नेल की एक स्पीसीज है। For the first time Kerala में मिली है, कोची में। वैसे तो ये नॉर्थ अमेरिका की नेटिव है, लेकिन अब ये अंटार्कटिका को छोड़ के लगभग हर कॉन्टिनेंट पे मिल जाती है। छोटे साइज में होती है, गोल्डन येलो शेल होता है, तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, इसीलिए लोग इसे एक्वेरियम में रखना पसंद करते हैं। यद्यपि ये उनके लिए सूटेबल जगह नहीं है और उन्हें एक्वेरियम में नहीं रखा जाना चाहिए। फॉर द फर्स्ट टाइम इन्हें रिपोर्ट किया गया था अर्ली नाइनटीन नाइंटीज़ में India में, लेकिन केरला में ये पहली बार मिले हैं।
ऐसा लगता है कि केरला में ये एक्वेरियम ट्रेड के माध्यम से ही पहुंच गए होंगे। अब
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस प्रीलिम्स 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक प्रीलिम्स क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
हमारा next article global methane initiative के बारे में है। India ने को चेयर किया कनाडा के साथ, मतलब India और कनाडा ने इसे चेयर किया ग्लोबल मीथेन इनिशिएटिव को। अभी हाल ही में वर्चुअली हुआ है ये। 2004 में इसे लॉन्च किया गया था। ये एक इंटरनेशनल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है। फोकस क्या रहेगा, नाम से पता चल रहा है, मीथेन को कम करना है। कितने सारे इनिशिएटिव हैं इसको लेकर। इसे होस्ट किया गया, मतलब इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो यूएस एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के पास है। फर्दर इन्हें और क्या काम करना है, ऑब्जेक्टिव ये है कि दुनिया भर में जो एंथ्रोपोजेनिक मीथेन एमिशन है, जैसे कुछ तो नेचुरल सोर्सेज से होता ही है, आप काउ डंग से निकलता है, आप उसका क्या कर लेंगे, जो कचरा है उससे निकलता है मीथेन, लेकिन जो एंथ्रोपोजेनिक मीथेन एमिशन हो रहा है हम उसे रोकें। मेंबर्स वॉलंटरी गवर्नमेंट्स होती हैं, इनफॉर्मल इंटरनेशनल पार्टनरशिप हो सकती है, 45 कंट्रीज इसका हिस्सा है, including US and Canada. India जब से ये बना है तभी से इसका हिस्सा है। वर्तमान में चेयरमैनशिप India के पास है, सॉरी कनाडा के पास, India के पास नहीं है। India के पास वाइस चेयरमैनशिप है। और इसके साथ जो for the first time India ने चेयरमैनशिप ली भी है, यूएसए के साथ जो स्टीयरिंग लीडरशिप है वो उनके पास है, जिसके जरिए वो देख रहे हैं कि मीथेन को कैसे कम किया जा सकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हैदरपुर वेटलैंड के बारे में है। हैदरपुर वेटलैंड जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में है, अभी उसे हाल ही में India की फोर्टी सेवेंथ रामसार साइट के रूप में रिकॉग्नाइज कर दिया गया है और ये उत्तर प्रदेश की 10वीं रामसार साइट है, दुनिया की दो हजार चार सौ तिरसठवीं यानी कि two thousand four hundred and.
सिक्सटी थर्ड रामसर साइट है। तो ये India की फोर्टी सेवेंथ है और उत्तर प्रदेश की दसवीं, ये याद रखिएगा। 1984 में इस वेटलैंड को बनाया गया था। ये सोलनी और गंगा रिवर का जहां मिलती हैं वहीं पर है। हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का हिस्सा है। ह्यूमन मेड वेटलैंड है, मतलब हमने ही इसे डेवलप किया है। ये उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर बिजनौर बॉर्डर पर आपको मिलेगा। यहाँ पे कई सारे प्लांट की स्पीसीज आपको मिल जाएंगी, 15 ग्लोबली थ्रेटेंड स्पीसीज आपको मिलेंगी, क्रिटिकली इंडेंजर्ड घड़ियाल यहाँ पे मिल जाएगा, endangered hog deer, black belly tern, steppe eagle और इंडियन स्किमर गोल्ड महशीर, ये सब आपको यहाँ पे मिलेंगे। रामसर कन्वेंशन की बात करें तो इसको, ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, the conservation and sustainable use of wetland. इसे कई बार कन्वेंशनल, कन्वेंशन ऑन वेटलैंड के नाम से भी पुकारा जाता है। रामसार इसलिए नाम दिया गया क्योंकि इसे ईरान में रामसार सिटी में साइन किया गया था। ईरान का शहर है रामसार। 2 फरवरी 1971 में इसे for the first time sign किया गया था। उसके बाद से ही 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। वर्तमान में इसके 171 देश या पार्टीज हैं जो इसका हिस्सा हैं। उद्देश्य यही है कि जो वेटलैंड्स हमारे पास हैं हम उनका वाइज यूज करें। यहाँ पे वाइज यूज का मतलब यह है कि उनका जो इकोलॉजिकल कैरेक्टर है, जो उनकी स्थिति है, उसे मेंटेन रखें ताकि डेवलपमेंट हमारा सस्टेनेबल बना रहे। कल जब हम बात कर रहे थे हैदरपुर वेटलैंड के बारे में, जिसे अभी हाल ही में रामसार साइट डिक्लेयर किया गया है, तो हमने गलती से डिस्कस किया था। इनफैक्ट मैंने आपको गलती से बताया था कि वो उत्तर प्रदेश का 10वां वेटलैंड है जिसे रामसार साइट डिक्लेयर किया गया है। एक्चुअली ये 9th है, 10th नहीं, ठीक है। So that was the correction. हमारा next article Buxa tiger reserve के बारे में है। क्योंकि forest density Buxa tiger reserve की बढ़ रही है और वहां पर जो बिग कैट यानी कि टाइगर्स हैं उनके लिए प्री बेस भी ठीक ठाक हो चला है। यही कारण है कि रॉयल बंगाल टाइगर को वहां देखा गया और ऐसा 30 साल बाद हुआ है। तो बक्सा टाइगर रिजर्व न्यूज में आया। बक्सा टाइगर रिजर्व ये अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट जो वेस्ट बंगाल का है वहां पर सिचुएटेड है। बक्सा टाइगर रिजर्व की जो नॉर्दर्न बाउंड्री है वो भूटान के बॉर्डर से टच करती है। 1983 में इसे भारत के 15वें टाइगर रिजर्व के रूप में बनाया गया था। कई सारी नदियां हैं जो इस टाइगर रिजर्व से होकर गुजरती हैं, जैसे कि संकोश, रैडक, जयंती, चुरनिया, तुरतुरी, धीमा और नोनानी। नेशनल हाईवे नंबर इकतीस सी मोरलेस इसके सदर्न बाउंड्री से टच करते हुए गुजरता है। यहाँ पर आपको मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट मिलेंगे, कई सारे जीव मिलेंगे जैसे कि Indian tiger, leopard, clouded leopard, hog badger और जंगल कैट। बात करते हैं यहाँ पर, अ, टाइगर्स की, तो ये आपको 1972 का जो Indian wild life protection act है उसके शेड्यूल 1 में मिलेंगे। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है। टाइगर कंजर्वेशन के लिए प्लान आया था, टाइगर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट, इसे 1973 में लाया गया था।
और further national tiger conservation authority जो कि स्टेचुरी बॉडी है ministry of environment forest and climate change के तहत, उसे बनाया गया ताकि India में टाइगर्स को कंजर्व कर सकें। दुनिया भर में जो भी टाइगर्स पाए जाते हैं उसकी 70% आबादी आपको भारत में मिल जाएगी। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट बिल 2021 के बारे में है। इस बिल को अभी हाल ही में पार्लियामेंट में रखा गया है। वैसे तो अभी ये एक्ट में कन्वर्ट होगा और इसके बारे में और भी बहुत सारी डिटेल्स हमारे सामने आएंगी, लेकिन उसके पहले जो कुछ फंडामेंटल जानकारी पब्लिक डोमेन में है हम उस पर डिस्कशन कर लेते हैं। चूंकि ये एक अमेंडमेंट बिल है, मतलब किसी ओरिजिनल एक्ट में बदलाव करेगा, तो वो ओरिजिनल एक्ट कौन सा है? वो ओरिजिनल एक्ट है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट ऑफ 2002। इसी में अमेंडमेंट करने की बात की जा रही है। ये ऐसा एक्ट है जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के कंजर्वेशन की बात करता है। बात करता है कि जो भी बायोलॉजिकल रिसोर्सेस हैं उनका फेयर और इक्विटेबल यूज हो, और अगर उसका कोई कमर्शियल यूज किया जा रहा है या ट्रेडिशनल नॉलेज का इस्तेमाल किया जा रहा है तो जो लोकल कम्युनिटीज हैं उन्हें भी उसका फायदा मिले। इसी उद्देश्य से ये 2002 में एक्ट आया था। अभी जो अमेंडमेंट किया जा रहा है उसके जरिए कुछ कंप्लायंस बर्डन कम करने की कोशिश की जा रही है ताकि इन्वेस्टमेंट को इस पूरे सेक्टर में फैसिलिटेट किया जा सके, बढ़ाया जा सके। क्या बदलाव की बात की जा रही है? यहां पर एक बदलाव किया जा रहा है, जो आयुष मेडिसिनल प्रैक्टिशनर्स हैं उन्हें एग्जेम्प्ट किया जा रहा है अगर वो कोई बायोलॉजिकल रिसोर्स या फिर ट्रेडिशनल नॉलेज इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें अब स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड की प्रायर अनुमति नहीं लेनी होगी जो उन्हें पहले लेनी पड़ती थी। अब इस क्लॉज को हाईली क्रिटिसाइज भी किया जा रहा है ये बोलकर कि इस प्रकार से जो बायोलॉजिकल रिसोर्सेस हैं उनका ओवर एक्सप्लॉयटेशन स्टार्ट हो जाएगा और जो ट्रेडिशनल नॉलेज है जो वहां के लोकल लोगों से जुड़ा हुआ है जिसका फायदा वो लेते हैं अब वो उन्हें नहीं मिल पाएगा। तो ये हाईली क्रिटिसाइज पॉइंट भी है इस बिल का। दूसरा पॉइंट ये है कि जो मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं उनके कल्टीवेशन को अब अलाउ कर दिया जाएगा। पहले सा-, कई सारे मेडिसिनल प्लांट्स का कल्टीवेशन अलाउड नहीं था। इसके जरिए रिसर्च और पेटेंट में भी फास्ट ट्रैकिंग की कोशिश की जाएगी। ये दोनों पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, ये तो ठीक है। फर्दर यहाँ पे लॉ के वायलेशन को भी थोड़ा ढीला बना दिया गया है। पहले अगर लोकल कम्युनिटीज को रिसोर्सेज के एक्सप्लॉइट होने का फायदा नहीं मिलता था, बेनिफिट शेयरिंग नहीं होती थी, तो एक नॉन बेलेबल ऑफेंस होता था, क्रिमिनल ऑफेंस होता था। अब इसे सिविल ऑफेंस बनाने की तैयारी की जा रही है। तो ये सारी बातें इस बिल के बारे में। Article wild life protection amendment bill 2021 के बारे में है। लोकसभा में अभी हाल ही में इसे भी इंट्रोड्यूस किया गया है। ये wild life protection act of 1972 को अमेंड करेगा। अब भला ये अमेंडमेंट लाया क्यों जा रहा है? ये अमेंडमेंट इस लिहाज से किया जा रहा है ताकि साइट्स के जो प्रावधान हैं उनके साथ सामंजस्य बनाया जा सके इस wild life protection act of 1972 का। साइट्स का फुल फॉर्म होता है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora.
जैसा कि यहाँ पर एक कीवर्ड है इंटरनेशनल ट्रेड, इसे समझ में आ रहा है ना। वैसे साइट्स के बारे में अभी मैं डिटेल में आपको बता दूंगा तो वहां क्लियर हो जाएगा कि साइट्स किस बारे में है। बात करते हैं इस बिल के प्रोविजंस के बारे में, तो यहां पर एक state board of wild life के संबंध में स्टैंडिंग कमेटी की बात की गई है। कहा गया है कि जिस तरीके से नेशनल लेवल पे national board for wild life function करता है, वैसे ही एक body state board for of wild life की जो स्टैंडिंग कमेटी है वो भी वर्क करेगी। इनके पास कई सारे अधिकार होंगे, जैसे कि वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट से संबंधित अगर कोई प्रपोजल है तो उसकी परमिशन यही दे लेंगे और नेशनल लेवल पे एनबीडब्ल्यूएल का काम इससे कम हो जाएगा। फर्दर जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसमें जो छह शेड्यूल्स हैं उनको कम करके चार करने की भी बात की गई है। शेड्यूल 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे ही कैटेगराइजेशन होता है। शेड्यूल्स को इस बेसिस पे क्लासीफाई किया जाता है कि कौन सी स्पीसीज कितनी ज्यादा खतरे में है। जो जितनी ज्यादा खतरे में होती है उन्हें शेड्यूल्स में उतना ऊपर रखा जाता है ताकि ज्यादा प्रोटेक्शन ग्रांट की जा सके। Further wild life management plan के बारे में भी बात की गई है। अभी तक ये जो प्लान्स थे इन्हें एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के माध्यम से इंप्लीमेंट कर दिया जाता था। अब कहा जा रहा है कि वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट प्लान्स, चाहे वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज या फिर नेशनल पार्क से एसोसिएटेड हों, उस संबंध में जो भी प्रावधान हो उस ये जो wild life protection act of 1972 है उसके एम्बिट में होने चाहिए और इन्हें इंप्लीमेंट करने से पहले चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन की अनुमति भी रिक्वायर्ड होनी चाहिए। तो अब ये बहुत ही आसानी से एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से नहीं हो सकेंगे, रैदर प्रायर प्रॉपर चेक लगाने की बात की गई है। साइट्स की बात करते हैं। देखिए होता क्या है कि एक देश में मान लीजिए एक जीव की कमी है, उनकी संख्या लगातार गिरती जा रही है, फर्दर उन्हें जान से मारा जाता है। उन्हें क्यों जान से मारा जाता है? कई बार उनकी सींग, उनकी खाल, उनके बाल या उनके अदर बॉडी पार्ट के लिए उनको जान से मार देते हैं। जान से मारने के बाद इंटरनेशनल मार्केट में उनके उन बॉडी पार्ट्स को बेच दिया जाता है और उससे ये जो पूरा कार्टेल रन करता है उन्हें अच्छे खासे पैसे मिल जाते हैं। अब इन जानवरों को इसलिए मारा जाता है because इन्हें बेचकर पैसे कमाए जा सकते हैं। अगर इस साइकिल को ब्लॉक कर दिया जाए तो मतलब अगर आप जानवर को मार भी दें तो आप उसका बॉडी पार्ट बेच नहीं पाएंगे, उससे आपको कोई फायदा नहीं होगा। अगर मारने वालों को फायदा नहीं होगा तो वो जानवरों को मारना बंद कर देंगे। मतलब कि हमें अगर जानवरों को बचाना है तो उनके बॉडी पार्ट्स का जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसे रोकना होगा। इसी इंटरनेशनल ट्रेड को रोकने के उद्देश्य से आया था CITES, convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. यहाँ पे केवल एनिमल्स की बात नहीं हो रही है, प्लांट्स की भी बात हो रही है। कई सारे प्लांट्स भी इंडेंजर्ड हैं, खतरे में हैं, कम हैं, उन्हें भी खत्म कर दिया जा रहा है। 1963 में आईयूसीएन की एक मीटिंग हुई थी जहां पर साइट्स के रिजोल्यूशन को ड्राफ्ट किया गया। 10 साल लग गए इसे फोर्स में आने में। 1973 में ये अल्टीमेटली फोर्स में आया, जिसके जरिए ऐसे प्लांट्स एंड एनिमल्स के इंटरनेशनल ट्रेड को ब्लॉक कर दिया गया जिनकी संख्या कम है और खतरा बढ़ा हुआ है। साइट्स में बेसिकली तीन अपेंडिक्स होते हैं।
Appendix one, two and three. Appendix one में ऐसी प्रजातियों को रखा जाता है, चाहे वो प्लांट्स की हो या एनिमल्स की हो, जिनका ट्रेड अगर किया गया तो वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे, यानी कि एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। कैटेगरी टू या फिर आप कह लीजिए अपेंडिक्स टू, अपेंडिक्स टू में ऐसे स्पीसीज को रखा जाता है प्लांट्स और एनिमल्स की जिनके ट्रेड से वो खत्म तो नहीं हो जाएंगे लेकिन खत्म होने का खतरा जरूर बन जाएगा, इसलिए इनके ट्रेड को अपेंडिक्स टू में रख के ब्लॉक किया जाता है। अपेंडिक्स थ्री में ऐसे प्लांट्स एंड एनिमल्स आते हैं जो किसी एक सिंगल कंट्री में उनके, उनको कंजर्व करने की कोशिश की जा रही है, तो वो साइट्स के अन्य देशों के साथ रिक्वेस्ट करता है कि आप इस प्लांट या एनिमल की ट्रेड को अपने देश में ब्लॉक कर दीजिए ताकि हमारे देश में ये बचा रहे। ऐसी प्रजातियों को अपेंडिक्स थ्री में रखा जाता है। तो आप साइट्स के बारे में भी समझ चुके हैं।
है वो इंडियन डेजर्ट कैट के बारे में है। इंडियन डेजर्ट कैट नाम से समझ में आ रहा है, डेजर्ट वाले इलाके में रहती होगी। डेजर्ट कहाँ होता है? डेजर्ट India में आपको मिल जाएगा थार का डेजर्ट राजस्थान में, लेकिन अभी इन्हें for the first time spot किया गया है मध्य प्रदेश के पन्ना टाइगर रिजर्व में, पीटीआर में। अब भगवान ही जाने ये वहां कैसे पहुंच गई, बट पहुंच गई। साइंटिफिक नेम फेलिस सिल्वेस्ट्रिस ओर्नाते। वैसे यूपीएससी पूछती तो नहीं है, फिर भी मैंने बता दिया। इंडियन डेजर्ट कैट इन्हें एशियन स्टेपी वाइल्ड कैट के नाम से भी पुकारते हैं या एशियाटिक वाइल्ड कैट भी बोलते हैं। ये जो कैट है ये सब स्पीसीज है अफ्रीकन वाइल्ड कैट की। देशों की बात करें तो ये आपको कजाकिस्तान में मिल जाएगी, चाइना और मंगोलिया में। India के मेनली ये वेस्टर्न पार्ट में मिलती है, जहां पर आपको रेगिस्तान भी देखने को मिल जाता है। हैबिटेट, ये डेजर्ट वाले एरिया में रहना पसंद करती है और काफी लंबे समय तक बिना पानी के भी सर्वाइव कर लेती है। इसके शरीर के ऊपर कुशन लाइक हेयर्स होते हैं जो डेजर्ट के टेम्परेचर में जो फ्लक्चुएशन आता है उसे बैलेंस करने में इनकी मदद करते हैं। ये जैसे दिन में बहुत गर्मी होती है और रात में ठंड बढ़ जाती है तो दोनों ही ये मैनेज कर लेते हैं। Asiatic wild cat Thar desert में India में आपको मिलेंगे और स्क्रब डेजर्ट्स में भी मिल जाते हैं। Nauradehi wild life sanctuary Madhya Pradesh में और मिर्जापुर फॉरेस्ट में भी कई बार इन्हें रिकॉर्ड कर लिया जाता है। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये है लीस्ट कंसर्न, मतलब चिंता की बात नहीं है, संख्या है पर्याप्त। साइट्स के अपेंडिक्स टू में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में। पन्ना टाइगर रिजर्व की बात कर लेते हैं, जहां पे इन्हें अभी हाल में स्पॉट किया गया है। 1981 में पन्ना टाइगर रिजर्व को स्टैब्लिश किया गया था। जो विंध्य माउंटेन रेंज है मध्य प्रदेश के नदर्न पार्ट में, वहां पर पन्ना टाइगर रिजर्व आपको देखने को मिलेगा। एक रिवर है केन रिवर, ये यमुना नदी की ट्रिब्यूटरी है, ये आपको इसी टाइगर रिजर्व से फ्लो करती हुई मिलेगी। पन्ना डायमंड माइनिंग के लिए ये पूरा रीजन बहुत ही ज़्यादा फेमस है। यहाँ पर आपको मिलेंगे मार्शी वेजिटेशन, कई सारे मेडिसिनल प्लांट्स के जो काफ़ी रेयर हैं उनकी बड़ी संख्या यहाँ मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ नॉन टिम्बर फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं, जैसे कि कत्था, गम और रेजिन्स। रेजिन एक्चुअली में गम नुमा पदार्थ ही होता है, लेसलेसा सा, जिसका इस्तेमाल जो कई सारे पेड़ों में निकलता है, पौधों में निकलता है, उसका इस्तेमाल दवाइयों के तौर पे किया जाता है।
फौना में हमें मिलते हैं टाइगर, लेपर्ड और चिंकारा, जो कि इंडेंजर्ड हैं मोरलेस। सियागोस और जंगल कैट भी हमें यहाँ मिल जाते हैं। इसके अतिरिक्त कुछ एग्जॉटिक एनिमल्स जैसे कि चीतल, नीलगाय, स्लोथ बियर और सांभर भी यहाँ दिखते हैं। पक्षियों की प्रजातियां 200 से ज्यादा मिल जाएंगी। किंग वल्चर, इंडियन वल्चर और बार हेडेड गूज ये प्रोमिनेंट हैं यहाँ पे। कुछ और भी टाइगर रिजर्व्स हैं जो मध्य प्रदेश में ही हैं, उनके नाम हैं संजय दुबरी, सतपुड़ा, बंधवगढ़, माधव नेशनल पार्क और पांच पीच टाइगर रिजर्व। ये कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज हैं मोरलेस कहा जाए तो।
ब्लैक ब्रॉड एल्बाट्रॉस के बारे में है, यानी कि काली भौहों वाला एल्बाट्रॉस। आईब्रो समझते हैं ना। हाल ही में एक स्टडी आई है इस पक्षी से रिलेटेड, जिसमें एनवायरमेंटल कंडीशन और इनकी लॉन्गेविटी यानी कि जीने की जो लंबी आयु है उसके बीच के संबंध को दर्शाया गया है। अगर एनवायरमेंट डिग्रेड होता है इनका जहां पर ये रहते हैं तो इनकी जीने की क्षमता कम होगी, ये तो बहुत ही स्वाभाविक सी बात है। बात करते हैं ब्लैक ब्रोड एल्बाट्रॉस के बारे में। ये एल्बाट्रॉस की जो एक फैमिली है डायोमिडाइडी, उसी से बिलोंग करता है और एल्बाट्रॉस की सबसे ज्यादा कॉमन प्रजाति है ये जो अक्सर देखने को मिल जाती है। ये एक सी बर्ड है, यानी कि समंदर में तैरने वाला पक्षी है और काफी क्यूट होता है। आप इस इमेज में भी देख सकते हैं। ये ये बड़े पक्षी होते हैं। इनका जो नाम है वो इनके डार्क ब्लैक प्लूमेज से भी डिराइव किया जाता है। इनके जो पंख होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं। वैसे तो जो इनका आईब्रो के ऊपर का हिस्सा होता है वो ब्लैक कलर का होता है, दैट्स वाई इन्हें नाम दिया गया है ब्लैक ब्रोड अल्बाट्रॉस। ये ट्रू मरीन बर्ड्स हैं, मतलब समंदर में बहुत दूरी तय कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, बिना किसी असुविधा के। सदर्न हेमिस्फीयर को बड़ी आसानी से क्रॉस करते हैं और लैंड पर तभी आते हैं जब इन्हें ब्रीड करना होता है, यानी कि अपने ज़्यादातर समय ये समंदर में ही बिताते हैं। साउथ अटलांटिक में या फिर जो सदर्न हेमिस्फीयर का सरकम पोलर रीजन है, मतलब जो पोल का एरिया है, उसके आसपास के रीजन में ये देखने को आपको मिल जाएंगे। ये बहुत दूरी तक तय, बहुत दूरी समंदर में तय करते हैं कोल्ड करेंट्स के साथ। सितंबर से अक्टूबर के महीने में ये साउथ अटलांटिक के जो आइलैंड्स हैं, जैसे कि South Georgia, Falkland Island, South Sandwich और केप हॉर्न आइलैंड्स, वहां पर आ जाते हैं ब्रीडिंग पर्पज से। आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये लीस्ट कंसर्न है, मतलब इनकी संख्या काफी ज्यादा है, संख्या में एज सच कोई खास गिरावट नहीं है, दैट्स वाई ये लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में डाले गए हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल घड़ियाल के बारे में है। डिपार्टमेंट ऑफ पंजाब फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ प्रिजर्वेशन ने कोलैबोरेट किया World Wide Fund for Nature India यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के साथ मिलकर। इन्होंने भी हाल ही में 24 घड़ियाल को बियास कंजर्वेशन रिजर्व में छोड़ा। अच्छी बात है, इसी वजह से घड़ियाल न्यूज में आए। घड़ियाल क्रोकोडाइल की एक एशियन स्पीशीज है जिनकी पहचान आप इनकी लंबी नाक से कर सकते हैं, थिन स्नाउट से। आप इमेज में देखिए, ये, ये घड़ियाल की पहचान है। एक्चुअली में इनका जो ऊपर का हिस्सा है सिर का, या आप, अ, स्नाउट कह लीजिए, वो सुराही जैसा होता है, घड़े जैसा होता है, इसीलिए इन्हें नाम मिला है घड़ियाल। ये रिवरीन हैबिटेट में रहना पसंद करते हैं। रिवरीन का मतलब है नदियों में, रिवर से रिवरीन बना है, जहां गहराई हो, पानी एकदम साफ हो, फास्ट मूविंग हो, स्टीप सैंडी बैंक्स हो, रेत का एरिया बढ़िया हो, वहीं पर ये रहना पसंद करते हैं। कुल मिला के अगर मडी वाटर होगा, गंदा वाटर होगा, तो वहां पे ये रहेंगे नहीं। इन्हें साफ सफाई से रहना बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। अब डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ मिलते हैं ये? पहले तो बहुत सारी जगहों पे मिलते थे, जैसे बांग्लादेश, भूटान, India, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान, लेकिन अब इनकी पॉपुलेशन बहुत कम बची है। मेनली ये आपको India और नेपाल में ही मिलेंगे, बाकी सभी जगहों से इनकी जो संख्या है वो लगातार कम होती गई और ख़त्म भी हो गई। India में आपको सोन रिवर में मिल जाएंगे, गिरवा रिवर में, गंगा महानदी रिवर में और चंबल रिवर में भी, ठीक है। नेशनल चंबल सेंचुरी और कतरनी घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ऐसे रीजन्स हैं जहां पर, या प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जहां पे हम घड़ियाल को बचाने का प्रयास करते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, संख्या चूंकि कम है तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड बनता है। Wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है, मतलब हाईएस्ट लेवल का प्रोटेक्शन इनको दिया गया है। संख्या कम क्यों हो रही है? डैम्स बना रहे हैं, बराज बना रहे हैं, वाटर को हम रोक देते हैं, ऑब्स्ट्रक्ट कर देते हैं। इन that case जो फास्ट फ्लोइंग वाटर है वो इनके लिए कम हो जाता है, तो रहने में दिक्कत होती है। Further fishing nets, river bed cultivation, sand mining की वजह से भी इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, तो संख्या भी गिर रही है। हमने कुछ इनिशिएटिव्स लिए। प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल इंडियन गवर्नमेंट ने यूएनडीपी, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ मिलकर लॉन्च किया था और फाओ के साथ, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर 1975 में। उसके बाद हम कैप्टिव रियरिंग कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इनकी संख्या को बढ़ाया जाए, ब्रीडिंग प्रोग्राम भी चला रहे हैं। इस संबंध में यूपीएससी ने प्रश्न भी पूछा था कि अगर आपको घड़ियाल को उनके नेचुरल हैबिटेट में देखना हो तो कौन सा प्लेस आप विजिट करेंगे इन चारों में से? Bhitarkanika mangrove, Chambal river, Pulicat, Pulicat lake और डीपोर बील। यहाँ पे देखिए बील होगा। सही जवाब है चंबल रिवर। हमने अभी पढ़ा भी था, वहां पर ये अपने नेचुरल हैबिटेट में मिल जाते हैं।
ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि इनको जब मन में आता है तब ये न्यूज में आ जाते हैं और फिर हमें इन्हें डिस्कस करना होता है। अभी ये न्यूज में क्यों आए हैं? Because इनके संबंध में अभी हाल ही में एक प्रोजेक्ट को रिज्यूम किया गया है। क्या होगा इस प्रोजेक्ट में? इस प्रोजेक्ट में हम ऑलिव रिडले टर्टल के ऊपर एक मेटल का टैग लगा देंगे। भला इससे हमें क्या मजा मिलेगा? इससे होगा ये कि ये जहां भी ट्रेवल करेंगे हमें पता चल जाएगा कि कितनी दूर ट्रेवल करके आ रहे हैं। ये टैगिंग हम कहाँ करेंगे? जो ऋषिकुल्या रुकरी है, रुकरी एक ऐसी जगह होती है जहां पर कोई भी एनिमल या कोई भी जीव इकट्ठा होते हैं उड़ीसा के कोस्ट पे, वहीं पर ये टैगिंग की जाएगी। बात करते हैं ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में। चूंकि इनका कलर ऑलिव होता है इसीलिए इन्हें ऑलिव रिडले टर्टल कहा जाता है।
ये काफी बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, लगभग दुनिया में हर जगह आपको मिल जाएंगे। पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन और इंडियन ओशन का जो वार्म वाटर वाला इलाका है वहीं पर ये अक्सर मिल जाते हैं। कार्निवोर्स होते हैं, मतलब मांसाहारी। ये जेलीफिश, श्रिम्प, स्नेल्स, क्रैब्स और फिशेस खाते हैं। गलत काम ये तब करते हैं जब ये फिश के अंडे भी खा जाते हैं। तो कुल मिला के कार्निवोर हैं, ये समझ लिया आपने। ये माइग्रेट करते हैं बहुत दूरी तक, इनका लगभग सारा जीवन समंदर में ही बीतता है। ये थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर माइग्रेट करके आते हैं मेटिंग के लिए और फीडिंग के लिए। साल में एक बार ये एक जगह पे इकट्ठा होते हैं और जब ये इकट्ठा होते हैं मास नेस्टिंग के लिए तो उसे कहा जाता है अरीबादा। ये अपने अरीबादा के लिए काफी फेमस है। इनकी यूनिक मास नेस्टिंग जिसे अरीबादा कहा जाता है, इसमें थाउजेंड्स ऑफ फीमेल्स इकट्ठा आती हैं और अंडे देती हैं। ये अरीबादा हमें कई सारी जगहों पे देखने को मिलता है। उड़ीसा का कोस्ट जो है वहां पर सबसे बड़ा इनका नेस्टिंग साइट यानी कि अरीबादा हमें मिल जाता है। इसके बाद मैक्सिको के कोस्ट पे और कोस्टा रिका के कोस्ट पे भी इनके अरीबादा देखने को मिलते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस इनका वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। इनको बचाने के लिए क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं? इंडियन कोस्ट गार्ड ने ऑपरेशन ओलिविया स्टार्ट किया। ये ऑपरेशन हर साल शुरू किया जाता है ताकि हम ऑलिव रिडले टर्टल को प्रोटेक्ट कर सकें। फर्दर India में इनकी एक्सीडेंटल किलिंग हो जाती है, मतलब मछुआरे इन्हें पकड़ना तो नहीं चाहते लेकिन ये जाल में फंस जाते हैं और वो उनके काम के भी नहीं होते तो ये मर जाते हैं। इनकी एक्सीडेंटल किलिंग ना हो इसीलिए उड़ीसा की सरकार ने ये मैंडेटरी कर दिया है कि जितने भी ट्रॉलर्स होंगे, जो बहुत बड़े-बड़े जाल होते हैं जिन्हें शिप से खींचा जाता है, उसमें एक टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस लगाई जाएगी जिसे टेड आप कह सकते हो। वो ऐसे होती है, जाल के भीतर ऐसे एक पाथवे बना होता है और ऊपर से जाल एक जगह पे खुला होता है। मतलब अगर ट्रॉलर में ये ऑलिव रिडले टर्टल फंस भी जाए तो वो इस टेड यानी कि टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस का इस्तेमाल करके उसमें से बाहर निकल जाए। अगर मछलियों के निकलने के लिए भी एक फिश एक्सक्लूडर डिवाइस लगा दे तो मजा आ जाए, फिर तो ट्रॉलर में कुछ भी नहीं बचेगा ना, तब क्या फायदा मिलेगा ट्रॉलर में मछली पकड़ने जाने का। खैर, ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में ये बेसिक बातें थी। इनके टैगिंग के संबंध में कुछ बातें और करते हैं। इस टैगिंग को कोलैबोरेटली लॉन्च किया गया जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India के द्वारा। वहां पर उन्हें मदद मिली है उड़ीसा के फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट की। कौन सी नेस्टिंग साइट इसमें कवर होंगी? एक तो गहिरमाथा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट नेस्टिंग साइट या अरीबादा है इनका। मैप में देखिए, ये जो लोकेशन है ये है गहिरमाथा का, ठीक है। यहाँ पे olive ridley turtle nesting beach है। रेड कलर का जो पैच आपको दिख रहा है ये इनका नेस्टिंग साइट है। इसके अतिरिक्त ये हमें यहां पर देवी रिवर माउथ और रुसिकुल्या, यहां पर भी इनके नेस्टिंग साइट हमें देखने को मिलते हैं। ये देखिए देवी रिवर आ रही है, ठीक है, यहां पर मैं पेन ले लेता हूं, ये है देवी रिवर।
और यहाँ पर इनका नेस्टिंग साइट यहाँ पे है इसके माउथ पे, और ये है ऋषिकुल्या रिवर यहाँ पे जो आ रही है जहाँ मैं स्पॉट कर रहा हूँ देखिए, तो यहाँ पर भी इनका नेस्टिंग साइट होता है। तो ये तीन नेस्टिंग साइट आपको यहाँ पे स्पॉट करके दिखाए गए हैं। पर्पज यही होता है कि कितनी दूरी ये ट्रेवल करके आ या जा रहे हैं, इससे पता चल जाएगा। जो टैग्स होते हैं उनमें एक यूनिक नंबर होता है और डिटेल्स होती हैं, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन का नाम जिसने टैगिंग करी है, कंट्री का कोड और ईमेल एड्रेस। मान लीजिए किसी दूसरे देश के रिसर्चर को ये मिल जाए तो वहां से बता सकते हैं, उनकी लोकेशन मेल भी कर सकते हैं कि देखिए हमें ये यहाँ पे मिला है। मदद करते हैं रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से एक दूसरे की। फर्दर मेटल टैग होता है, नॉन कोरेसिव होता है, तो खराब नहीं होता और ये उनकी बॉडी को हार्म भी नहीं करता, इस बात का ध्यान रखा जाता है। और बाद में जब ये वापस लौटते हैं तो उस टैग को निकाल भी दिया जाता है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India की बात करते हैं, इसे 1916 में एस्टैब्लिश किया गया था। Ministry of Environment Forest and Climate Change का एक सबऑर्डिनेट ऑर्गेनाइजेशन है, हेडक्वार्टर्ड है कोलकाता में और इसके 16 रीजनल स्टेशंस भी हैं।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.